हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे नए वीडियो में। वर्ष 2020 को कोरोना के नाम से इतिहास के पन्नों में दर्ज किया जा सकता है, लेकिन राम भक्तों के मन में इस वर्ष को राम मंदिर की नींव के लिए याद किया जाएगा। जब भारत की संसद के इतिहास को पढ़ाया जाएगा तो किसी को 2020 को भी याद कराना होगा। सिमिलरली 2021 को वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का काम पूरा करने के लिए याद किया जाएगा। वहीं Mumbai में अरब सागर में निर्मित शिवाजी स्मारक की उद्घाटन का भी गवाह बन सकता है। देश की पहली सी प्लेन ने भी 2020 में उड़ान भरी थी। अब ऐसी उड़ानों के लिए देश भर में 10 जल एरोड्रम यानी नदी, झील या बांध में हवाई अड्डे बनाए जाएंगे। आपको बता दूं कि अंडमान और निकोबार में ऐसे 3 हवाई अड्डों ने अपना काम भी शुरू कर दिया है। तो आइए जानते हैं देश की तस्वीर बदल देने वाले 10 ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में। नंबर 1, अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण। राम मंदिर में कोई जोड़ नहीं होगा, 10,000 तांबे की प्लेटें लगाई जाएंगी। जैसा आप सभी को पता है कि मंदिर की नींव जनवरी 2021 में प्रधानमंत्री Narendra Modi द्वारा रखी गई थी। 1200 पिलर के साथ में काम शुरू होना था। जब मंदिर परिसर की जमीन की टेस्टिंग हुई तो वो पिलर वहां पे सस्टेन नहीं कर पाए और इस टेस्ट में फेल हो गए, जिसकी वजह से इस काम को रोकना पड़ा। इसके बाद IIT Mumbai, Delhi, Guwahati, Chennai, central building research institute, Tata, L&T प्रतिभाशाली लोगों की एक टीम बनाई गई जो प्रेजेंटली इस टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं। नंबर 2, नए संसद भवन के कंस्ट्रक्शन पर रहेगी नजर। 10 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री Narendra Modi ने नए संसद भवन की आधारशिला रखी। इसके निर्माण पर बहस पहले से ही सोशल मीडिया पर चल रही है। साथ ही देश के 69 पूर्व नौकरशाहों ने इस परियोजना पर सवाल उठाते हुए पीएम मोदी को एक पत्र लिखा था। हाईकोर्ट में परियोजनाओं के संबंध में याचिकाओं पर सुनवाई होना बाकी है। इस अवधि के दौरान पेड़ों की निरंतर शिफ्टिंग पर सुप्रीम कोर्ट की नाराजगी के बाद केंद्र ने सुनवाई पूरी होने तक कोई निर्माण या शिफ्टिंग नहीं करने का आश्वासन दिया है। नए संसद भवन का निर्माण सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। नए संसद भवन के अलावा केंद्रीय मंत्रालयों के लिए सरकारी भवन में 3 किलोमीटर में कई निर्माण होंगे। उपराष्ट्रपति, पीएमओ और पीएम आवास के लिए नई योजनाएं शुरू की गई हैं। इस परियोजना के तहत पार्लियामेंट का पूरा area, north block, south block, vice president house, national museum, Indira Gandhi national centre for arts, Udyog Bhavan, Bikaner house, Hyderabad house, Nirman Bhavan, Jawahar Bhavan, इन सभी बिल्डिंगों का पुनर्निर्माण किया जाएगा। आपको बता दें कि यह project CPWD central public work department द्वारा लगभग 13,450 करोड़ रुपए में पूरा कराया जाएगा। नंबर 3, जल्द आ सकता है शिवाजी स्मारक पर फैसला, काम अपने अंतिम चरणों में है। अरब सागर में लगभग 15 एकड़ के द्वीप पर 696 फीट ऊंची शिवाजी स्मारक बनाया जाने वाला है। Mumbai के गिरगांव चौपाटी से सटे समुद्र में 1.5 किलोमीटर अंदर द्वीप पर बनाए जा रहे स्मारक को देखने के लिए एक बार में 10,000 लोग आ सकते हैं। हालांकि महाराष्ट्र सरकार ने मानसून के दौरान अरब सागर के रास्ते स्मारक तक पहुंचने के विवाद के बाद काम बंद कर दिया है। शिवाजी स्मारक के निर्माण में 1,900 करोड़ रुपए की लागत आई है। मानसून के दौरान एक आदमी की मौत हो गई जब एक मोटरबोट द्वीप की ओर पलट गई। इस पर विवाद के बाद से काम ठप है। अब वहां के लिए एक सुरंग बनाने पर विचार किया जा रहा है। आपको बता दें कि इस स्मारक के निर्माण के लिए महाराष्ट्र की सभी नदियों से पानी लाया गया था। उसी समय शिवाजी के किले से मिट्टी भी लाई गई थी। Number 4, Mumbai trans harbour link अंतिम चरणों में पहुंच जाएगा। Mumbai को नवी Mumbai से जोड़ने वाले 22 किलोमीटर लंबे पुल का निर्माण 2021 के अंतिम चरणों तक पहुंच जाएगा। 16.5 किलोमीटर लंबा यह पुल समुद्र में और 5.5 किलोमीटर जमीन पर होगा और इसे Mumbai ट्रांस हार्बर लिंक नाम दिया गया है। इस पुल के लिए कुल 2200 पिलर बनाए जा रहे हैं और यह शिवाजी मेमोरियल प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। यह भारत के समुद्र में बनने वाला सबसे लंबा पुल होगा। इसे बनाने के लिए 10 करोड़ रुपए की रिवर सर्कुलर मशीन लगाई गई थी। वर्तमान में नवी Mumbai से Mumbai पहुँचने में एक घंटे तक का समय लग जाता है। Mumbai ट्रांस हार्बर लिंक के बाद में यह दूरी महज 20 से 25 मिनट में पूरी हो जाएगी। यह लिंक Mumbai की बड़ी ट्रैफिक समस्या को कम करने में एक बड़ी भूमिका निभाएगा। छह लेन वाले इस पुल पर 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ट्रेनें चलाई जा सकती हैं। नंबर फाइव, बुलेट ट्रेन के लिए Gujarat के Vapi से Vadodara के बीच बनेगा कॉरिडोर। 2021 में Gujarat के Vapi और Vadodara के बीच में एक high-speed rail corridor बनाया जाएगा। यह परियोजना 237 किलोमीटर की Vapi Vadodara कॉरिडोर से शुरू होगी। यह रेल कॉरिडोर 508 किलोमीटर लंबा है। इस प्रोजेक्ट पे कुल 1.08 लाख करोड़ रुपीस खर्च होने हैं। वर्तमान में सेंट्रल गवर्नमेंट ने पच्चीस हजार करोड़ रुपए सैंक्शन भी कर दिए हैं। इस कॉरिडोर में पड़ने वाले सारे पेड़ों को शिफ्ट कर दिया जाएगा। Number six, new Delhi Varanasi bullet train पर काम शुरू होगा। नई दिल्ली और वाराणसी के बीच में high-speed rail corridor शुरू होगा। इस कॉरिडोर का सर्वे हो गया है। बुलेट ट्रेन समझौता 2015 के पीएम शिंजो आबे की वाराणसी यात्रा से ठीक पहले हुआ था। नई दिल्ली से वाराणसी की दूरी लगभग 865 किलोमीटर है। इस रूट पर 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बुलेट ट्रेन चलेगी। नई दिल्ली से वाराणसी की यात्रा ढाई घंटे में पूरी होगी। बीच में मथुरा, आगरा, कानपुर और प्रयागराज भी पड़ेंगे। National high speed rail corporation limited यानी एनएचआरसीएल भूमि अधिग्रहण और पर्यावरण संरक्षण पर काम कर रही है। नंबर सेवन, काशी विश्वनाथ मंदिर से गंगा घाट तक का सीधा रास्ता। वाराणसी में 2009 से चल रहे काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का काम 2021 में पूरा हो सकता है। काशी विश्वनाथ मंदिर से ललिता जलसेन और मणिकर्णिका घाट तक बाबा धाम बनाया जा रहा है। इसमें लगभग पचास हजार दो सौ इकसठ वर्ग मीटर में 24 नए भवनों का निर्माण और 63 छोटे मंदिरों की मरम्मत का काम चल रहा है। पचास हजार दो सौ इकसठ वर्ग मीटर कॉरिडोर का 70% हिस्सा खाली रहेगा। सांस्कृतिक केंद्र, वैदिक केंद्र, जप तप भवन आदि केवल 30% जमीन पर ही बनाए जाएंगे। कॉरिडोर क्षेत्र में कोई भी इमारत काशी विश्वनाथ मंदिर से ऊंची नहीं होगी। काशी विश्वनाथ के अलावा 63 अन्य मंदिर इस क्षेत्र में रहेंगे। काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर के निर्माण की लागत 345.27 करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगी। यह अगस्त 2021 तक पूरे होने की उम्मीद है। नंबर एट, चार धाम परियोजना पर लाखों श्रद्धालुओं की नजर है। उत्तराखंड के चार धाम परियोजना 2021 के अंतिम चरणों में पहुंच सकती है। केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री को परियोजना के तहत इंटरलिंक किया जा रहा है। इसके लिए 889 किलोमीटर लंबा हाईवे बनाया जा रहा है। पुरानी सड़कों का चौड़ीकरण किया जा रहा है जो कि 2020 तक पूरा होना था, जिसमें नई सड़कें, सुरंगें और नए पुल बनाए जाने थे, लेकिन पर्यावरण नियमों के उल्लंघनों की शिकायतों के बाद काम रुक गया। केदारनाथ और बद्रीनाथ को ऋषिकेश से धरासू तक गंगोत्री, यमुनोत्री, रुद्रप्रयाग से जोड़ने वाली इस परियोजना की लागत बारह हजार करोड़ रुपए है। 2016 में पीएम Narendra Modi ने इस चार धाम प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी थी। वर्तमान में पर्यावरण के उल्लंघनों की शिकायतों के कारण काम रोक दिया गया है। परिवहन मंत्रालय और पर्यावरण मंत्रालय दोनों मिलकर इसका समाधान ढूंढ रहे हैं। भारत का टॉलेस्ट रेजिडेंशियल टावर Mumbai में स्थित World One Tower, World View Tower Bharat के सबसे टॉलेस्ट रेजिडेंशियल टावरों में से एक है। Mumbai के Lower Parel में स्थित World One Tower और वर्ल्ड व्यू टावर छिहत्तर छिहत्तर मंजिल के हैं। इन दोनों टावरों की ऊंचाई 935 फीट है। पार्क मंजिल Mumbai में अठहत्तर मंजिला इमारत भी है, हालांकि इसकी ऊंचाई 879 फीट है। इसी बीच अमेरिका में दुनिया का टॉलेस्ट रेजिडेंशियल टावर बनकर तैयार भी हो गया।
वर्ल्ड वन पहले 117 मंजिल और 1450 फीट ऊंची थी, लेकिन एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India से छिहत्तर मंजिल बनाने की अनुमति नहीं मिली। World One Tower 17.5 एकड़ जमीन पर बना है। इसकी लागत 2350 करोड़ रुपए से अधिक बताई जाती है और इसे लोढ़ा ग्रुप ने बनाया है। वर्ल्ड का टॉलेस्ट रेजिडेंशियल टावर न्यूयॉर्क में सेंट्रल पार्क टावर है। यह 131 मंजिला और पंद्रह फीट ऊंचा है। पानी के हवाई अड्डों का निर्माण तेज गति से किया जाएगा। पीएम मोदी समुद्री विमान के पहले यात्री थे। Gujarat में पहला सी प्लेन सेवा शुरू होने से वाटर एयरपोर्ट बनाने के प्रोजेक्ट में तेजी आई है। भारत में अक्टूबर 2020 में सी प्लेन सेवा शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री Narendra Modi इसके पहले यात्री बने थे। आपको बता दें कि वे Gujarat के Ahmedabad से Kevadia के Statue of Unity तक इसी प्लेन से गए थे। समुद्री विमान से 200 किलोमीटर की यात्रा 45 मिनट में पूरी हुई। सड़क मार्ग से यह यात्रा 4 से 5 घंटे में पूरी होती है। पहली सफल सी प्लेन सेवा के बाद भारत में जल हवाई अड्डों के निर्माण की परियोजनाओं में गति मिली है। भारत में कुल 10 जल हवाई अड्डों के निर्माण के लिए परियोजनाओं पर काम चल रहा है। सरदार सरोवर बांध और साबरमती रिवर फ्रंट के काम पूरे हो चुके हैं। उड़ीसा में चिल्का झील, अंडमान और निकोबार का लांबा द्वीप, स्वराज द्वीप और शहीद द्वीप पर भी जल हवाई अड्डों के निर्माण का कार्य तेजी से चल रहा है। अंडमान और निकोबार के तीनों जल हवाई अड्डों के निर्माण की कुल लागत 50 करोड़ है। इनका निर्माण एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India द्वारा किया जा रहा है। दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.